क्या शादी के रिश्ते में सिर्फ गुण मिलाने से ही रिश्ता अच्छा चलता है? छत्तीस गुणों में से अट्ठाईस मिल गए, पंद्रह मिल गए, चौबीस मिल गए, क्या इतने से बात बन जाती है? तो मेरा मानना है बिल्कुल भी नहीं। बहुत कुछ और भी मिलाया जाता है, उसमें से एक चीज है राशि, कि किस राशि की महिला की किस राशि के पुरुष से शादी हो या किस पुरुष की राशि की किस महिला की राशि से शादी हो। रिश्ते बनाने से पहले हम बहुत कुछ करना भूल जाते हैं, खास करके दो अलग-अलग लोगों की जो व्यक्तित्व है वो भी मिलना चाहिए, क्योंकि शादी का बंधन कोई घंटों का या दो दिनों का बंधन नहीं होता है, ये बंधन सालों साल चलता है। और अगर ये बंधन खुशनुमा है तो फिर घर में धन दौलत की वर्षा होती है, और यही बंधन अगर परेशानियों से भरा है तो हमेशा किचकिच लड़ाई झगड़ा बना रहता है। तो आइए जानते हैं किस राशि से किस राशि का संबंध बहुत बेहतर होगा वैवाहिक जीवन, प्रेम संबंध या दोस्ती यारी में। मेरा नाम है Astrologer sachin सिक्का और मैं आपको बताने वाला हूं दो राशियों के बीच में कैसा रहेगा तालमेल। अगर मेरी बात अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को दबाइए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करिए। और हम ये बात आपको ज्योतिष की गणना के आधार पर बता रहे हैं, ज्योतिष की जानकारी के आधार पर बता रहे हैं। कुछ लोगों के साथ ये बातें हंड्रेड परसेंट मैच करेंगी, कुछ के साथ थोड़ी कम भी मैच कर सकती हैं। और इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य आपके रिश्तों की पोल खोलना नहीं है, बस आपको जानकारी देना है। चलिए शुभारंभ करते हैं और जानते हैं इस वीडियो में हमने कौन सी दो राशियां ली हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे मेष और वृषभ राशि की। पहली राशि है मेष, दूसरी है वृषभ राशि चक्र में। एक का स्वामी है मंगल, दूसरे का स्वामी है शुक्र। अग्नि तत्व और जल तत्व, एक राशि यहाँ पर जो मेष राशि है वो अग्नि तत्व है और दूसरी राशि वृषभ जो है जल तत्व है। तो अग्नि तत्व और जल तत्व की आवश्यकताओं और स्वभाव में भिन्नता है। भाई पानी और आग में बहुत भिन्नता है, पानी ठंडा है, आग गर्म है। तो इन दो राशि के लोगों की पटरी ठीक से बैठ जाए शादी के रिश्ते की, ये सरल नहीं होगा। आग और पानी का मेल दुश्मनी का है, मोहब्बत का नहीं है। दोनों में से जब जब ये रिश्ते वाले मेष और वृषभ वाले एक साथ जुड़ेंगे, दोनों में से किसी के कोई भी झुकेगा नहीं किसी भी बात को लेकर। कोई बातचीत होती रहती, जब दो बर्तन होते हैं तो आपस में बजते हैं, तो कोई भी बात होगी तो कोई भी झुकने को तैयार नहीं होगा। वो कहेगा तुम झुको, वो कहेगा तुम झुको, और जब कोई नहीं झुकेगा तो फिर कठिनाइयां परेशानियां सामने आएंगी। मेष राशि को नए नए उद्यम, नए नए चुनौतियां चाहिए, मतलब उसको हर वक्त जीवन में नयापन चाहिए। मेष राशि का चाहे महिला हो या पुरुष हो, उसको हमेशा कुछ ना कुछ नयापन चाहिए।
और वृषभ राशि को शांति चाहिए, बिल्कुल शांत वातावरण। तो अशांति और शांति का मेल नहीं है। वृषभ जातकों को मंद गति से एक ही स्थान पर ठहरे ठहरे रहने की प्रवृत्ति है। वृषभ राशि वाले धीमे धीमे चलते हैं, मंद गति से आराम आराम से काम करते हैं और एक ही स्थान पर बैठकर काम करना पसंद करते हैं। और वृषभ मेष राशि वाले एक जगह पर टिक नहीं सकते। जो वो अगर एक जगह पर टिकेंगे तो अपना धैर्य खो देंगे, यानी उन्हें गुस्सा आ जाएगा, उनके अंदर की आग भड़क जाएगी। तो कहने का मतलब हुआ कि वृषभ राशि के जो भी जातक या जातिका है वो ठहराव के साथ काम करते हैं और जो मेष राशि वाले हैं उनके अंदर बिल्कुल भी ठहराव नहीं है। समझ गए? आग भड़कती है तो वो भड़कने वाले लोग हैं। अब यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। यदि जो पति है वो मेष राशि का पुरुष है और पत्नी वृषभ राशि की महिला है, तो पत्नी को ये समझ लेना चाहिए कि वह अपनी मन मर्जी से उसे झुका नहीं पाएगी। यहाँ पर जो पत्नी है वो वृषभ राशि की लड़की है, औरत है, महिला है, फीमेल है, और पति जो है वो मेष राशि का पुरुष है, लड़का है। तो अगर आप लोग इस रिश्ते में बन चुके हैं या बनने जा रहे हैं तो वृषभ राशि की महिला को ये समझ लेना चाहिए कि वो अपनी मन मर्जी के अनुसार जैसा वृषभ राशि की महिला चाहती है वैसा अपने पति यानी मेष राशि के पुरुष को झुका नहीं पाएगी। लेन देन की भावना का अभाव दोनों की कमजोरी है। दोनों लोग प्यार मोहब्बत से एक दूसरे से आदान प्रदान नहीं करेंगे। दोनों अपनी अपनी बात सोचेंगे। वो कहेगा मैं, वो कहेगी मैं। यानी कि यहाँ पर कहते हैं ना कि दोस्ती दोस्ती हाथ मिलाने से होती है, हाथ पकड़ने से होती है, तो वो भी नहीं पकड़ना चाहेगा, वो भी नहीं पकड़ना चाहेगी, तो दोनों में अभाव हो जाएगा प्यार का। दोनों अपने अपने तरीकों से चलने की कोशिश करेंगे, मैं ऐसे तो मैं ऐसे, वो कहेगा मेरी सुनो, वो कहेगा मेरी सुनो। यदि दोनों ही अपने रुख पर अड़े रहे तो ऐसा समय आएगा कि पति पत्नी के बीच में जो शारीरिक संबंध है वो समाप्त हो जाते हैं और घर में कलह कलेश लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। समझ गए आप? यदि पति मेष है और पत्नी वृषभ है तो दोनों लोगों की लड़ाई तय है, क्योंकि दोनों लोग अपनी अकड़ में रहेंगे, कोई भी झुकना पसंद नहीं करेगा और जब झुकेंगे नहीं तो फिर रिश्ता खराब पे खराब होता चला जाएगा। फिर ये रिश्ता प्यार नहीं मार में बदल जाता है, यानी कि उत्पीड़न में बदल जाता है। अब यदि पति जो है वो वृषभ राशि का, उल्टा कर देते हैं, यदि पति वृषभ राशि का है पत्नी मेष जाति का है तो भी दोनों के संबंध प्यार भरे रहने के यानी मधुर रहने के कम है। किसकी मर्जी चलेगी इस प्रश्न को लेकर टकराव होगा। दोनों लोग टकराएंगे कि मेरी मर्जी चलेगी, वो कहेगा मेरी मर्जी चलेगी। पत्नी नए नए विचारों विचार जो है अपनी पत्नी जो है अपने नए नए विचार, नए नए आइडियाज पति पर थोपने का प्रयास करेगी और पति को ये अस्पष्ट लगेगा, ये सब बेकार है, ये सब बेकार की चीज़ें, तुम तो इधर उधर की बातें करती हो। इस बात को दोनों लोग समझ लें कि ये रिश्ते में तर्क वितर्क बहुत होगा, यानी कि बहसबाजी बहुत होगी। पत्नी जो है वो नए नए विचार लेकर आएगी, पति पर थोपेगी, पति उसको मानेगा नहीं, ऐसा करेगा तो आपस में क्या होगा, तर्क वितर्क होगा। अब क्या होता है कि पति जो है वो हर काम में सुरुचि को खोजता है, यानी कि अपनी रुचि से काम किया जाए। पत्नी कहेगी तुम मेरी मर्जी से करो, पति यहाँ पर चाहता है कि मैं जैसे चाहता हूँ, मेरी चॉइस है, मेरे को दही में चीनी डालकर खाना पसंद है, तो पत्नी कहेगी कि तुम नमक डाल के खाओ, रायता बना के दूंगी। खाने के टेबल पे बैठे हैं, उसको चावल पसंद है तो कहेगी तुम रोटी खाओ। समझ गए? तो पत्नी जो है ना वो अपने पत्नी पत्नी जो है अपने पति पर अपने विचार थोपने की कोशिश करेगी और पति जो है यहाँ पर शांति से जीना चाहता है लेकिन जी नहीं पाएगा। भोजन बनाना उसके लिए कला का काम है जिसमें उसकी पत्नी को अपनी सुरुचि का परिचय देना चाहिए। पत्नी इन सब बातों में कोई महत्व नहीं देती और उसकी कोई दिलचस्पी नहीं होती। शारीरिक संबंधों में भी पति पत्नी जो है कहीं अधिक जो शारीरिक संबंध होते हैं ना, तो शारीरिक संबंध में भी पत्नी पति से कहीं अधिक उपेक्षा चाहती है। पत्नी चाहती है कि शारीरिक संबंध ऐसे हो, उसमें वैसा हो, तुम मुझे ऐसे प्रपोज करो, तुम मेरे लिए ये करो, तुम मेरे लिए वो करो। लेकिन पति जो है वहाँ पे सिंपल तरीके से चाहता है। पत्नी रोमांटिक है, पति सीधा साधा बंदा है। तो ये रिश्ता वहीं पर यौन संबंधों में भी गड़बड़ हो जाता है। अब पति जितना साथ दे सकता है उतना ही दे पाएगा। पति के लिए यौन संतुष्टि सबसे महत्वपूर्ण है, लेकिन पत्नी को बाह्य संतुष्टि के बिना यौन संबंधों में रस नहीं मिलता। यहाँ पे इस लाइन को समझिएगा। पति भी चाहता है कि पति पत्नी के बीच में शारीरिक संबंध बने और दोनों इसका आनंद लें, लेकिन पत्नी जो है वो कहती है कि नहीं, मुझे यौन संबंध तो चाहिए, लेकिन यौन संबंध बनाने से पहले तुम मेरे लिए गुलाब का फूल लेकर आओ, तुम मेरे लिए तारीफ करो, तुम मेरे लिए गाना गाओ, तुम मेरे लिए नाचो, तुम मेरे लिए गाओ, तुम मेरी तारीफें करो, तुम मेरी जुल्फों की तारीफें करो, तुम मेरी मतलब खूबसूरती की तारीफ करो। कहते हैं ना, जैसे इसको फोर्थ प्ले कहते हैं कि तुम मुझे प्यार करो, रोमांटिक बातें करो, तुम बढ़िया गाना बजाओ, तुम बढ़िया ये करो, तुम मेरे को अपने हाथ से खाना खिलाओ। सबको मैं एग्जाम्पल। तो पत्नी को ये सब पसंद है और पति को ये सब पसंद नहीं। वो कहता बस हमें सिंपल सा पति पत्नी के बीच में जो शारीरिक संबंध बनाने हैं वो बनाते हैं और चुपचाप सो जाते हैं। लेकिन पत्नी को ये सब नहीं चाहिए। पत्नी को पहले ही खूब रोमांस चाहिए, रोमांटिक जीवन चाहिए। तो बाह्य संतुष्टि, इसको फोर्स प्ले बोलते हैं, वो पत्नी को चाहिए। तो ये रिश्ता नहीं चल पाता क्योंकि पति रोमांटिक होता नहीं है और पत्नी ज़रूरत से ज़्यादा रोमांटिक है, तो यौन संबंधों में रस नहीं मिल पाता, बस वो मजबूरी बन के रह पाते हैं। तो आप में से जो भी लोग इस रिश्ते में बंधे हुए हैं, जो भी जातक या जातिका, कृपया करके मुझे बताएं कि क्या मेरी बातों में सच्चाई है, है कि नहीं है, ये सब आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में लिखकर। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो शादी करने से पहले सिर्फ गुण मत मिलाइए, राशियां भी मिलाइए, ताकि आप संपूर्ण जीवन का बढ़िया आनंद ले सके, वैवाहिक जीवन का या दोस्ती का या मित्रता का या प्रेम संबंध का। क्योंकि अगर ऐसा रिश्ता प्रेम संबंध में भी होगा तो वो भी टूट जाएगा थोड़े दिनों के बाद। दोस्ती में तो जितनी दोस्ती होती है उसमें यौन संबंध का कुछ लेना देना नहीं होता। दोस्ती चल सकती है कुछ हद तक, लेकिन शादी का रिश्ता चलना काफी कठिन माना गया है इन दो राशि वालों का। अगर आप अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं, उसे दिखाना चाहते हैं और साल 2024, 25, 26 के बारे में जानना चाहते हैं तो संपर्क करें। और अब मैं आपको बताने वाला हूं इस नायाब पत्थर के बारे में, ये चमत्कारी पत्थर कैसे आपके घर में लक्ष्मी को खींच कर लेकर आएगा और कैसे पति पत्नी के प्रेम को बढ़ाएगा। किसी भी महीने की किसी भी तारीख को आप इसको खरीद कर माँ लक्ष्मी को आकर्षित कर सकते हैं और ये विधि विधान से आपके घर भेजा जाएगा। इसका नाम है पायराइट। एल सिक्स लिखकर आपको भेजना है। ये बहुत तेजी से माँ लक्ष्मी को अपनी तरफ खींचता है, घर में सुख शांति लेकर आता है और आपके जीवन में सुख और समृद्धि लेकर आता है। पैसा चाहिए और प्यार चाहिए तो ये पत्थर आपके पास दो पत्थर होने चाहिए। पैसा चाहिए तो आपके दिल के करीब हो, यानी लॉकेट के रूप में, और पैसा ये, ये प्यार और पैसा दोनों देगा। और खूब सारा पैसा चाहिए कि जो खर्च ना हो, पैसों का अंबार लग जाए तो एक पत्थर अपनी तिजोरी में रख दीजिएगा। यकीन मानिए दिल में प्यार रहेगा और तिजोरी में पैसा रहेगा और सारा जीवन मुस्कुराएंगे। तो एल सिक्स लिखकर ऑर्डर करिए, अभी मंगाइए और मालामाल हो जाइए, दिल से भी और पैसों से भी। नमस्कार।